हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से संबंधित जानकारी, रोगों से संबंधित जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से संबंधित हर एक टॉपिक की जानकारी अपने इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हो तो कृपया इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा कॉमन समस्या जो कि खासकर बुजुर्ग पेशेंट हो या आजकल युवा पेशेंट हो उनमें देखने को मिल जाती है, GERD. जी हाँ, जिसे हम फुल फॉर्म में क्या बोलते हैं, गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज। एक ऐसी डिजीज है जो कि आज के समय में बहुत ही ज़्यादा लोगों को परेशान कर रही है। इसी GERD के बारे में आज हम कंप्लीट चर्चा करेंगे, कंप्लीट जानकारी देंगे आपको कि GERD रोग जो है ये होता क्या है, इसमें क्या चीज़ें हो रही हैं आपके बॉडी के अंदर, साथ ही साथ इसका लक्षण क्या है, किस कारण से हो रहा है और इस GERD रोग का बचाव कैसे कर सकते हैं, आप इसे रोग को बचा कैसे सकते हैं, है ना। तो इसी के बारे में हम संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, चलिए समझ लेते हैं डियर GERD रोग क्या होता है। देखिए, जब स्टोमक में जो एसिड बनता है वो अगर आपके क्या होता है यहाँ पे माउथ तक फ्लोज बैक हो, यानी क्या, यानी कि जो आपका स्टोमक का एसिड है माउथ तक जब फ्लोज बैक होता है तो उस समय क्या होता है, सीने में जलन होना, कच्ची डकार आना, अपच होना, एसिडिटी बहुत ज्यादा होना, ये सारे लक्षण देखने को मिलेंगे। तो वही जो समस्या स्टोमक का एसिड जब माउथ तक फ्लोज बैक होगा ना, उसी समस्या को हम क्या करते हैं, GERD यानी कि गैस्ट्रोइसोफेगस रिफ्लक्स डिजीज बोलते हैं। इसके बारे में हम जानेंगे डियर कि इसके लक्षण की पहचान क्या है, लक्षण क्या क्या है, क्या सिम्टम आते हैं। देखिए, जब एसिड रिफ्लक्स आपके होता है ना तो सीने में बहुत ज्यादा जलन फील होती है, साथ ही साथ खट्टी डकार बहुत ज्यादा आने लगती है और एसिड रिफ्लक्स की condition में पेट बहुत ज्यादा फूलने लगता है, उल्टी जैसा भी फील होता है, कभी-कभी तो एसिड मुंह तक आ जाता है और आपका खाना को निगलने में भी दिक्कत होती है। तो मतलब ये आपके लक्षण हैं अगर किसी पेशेंट में, किसी मरीज में एसिड रिफ्लक्स की समस्या देखने को अगर मिल रही है, ये तो हो गए लक्षण। अगर हम बात करते हैं कि भैया कैसे आपका जो खट्टी डकार या सीने में जलन या GERD कैसे बन रहा है, कैसे हो रहा है। देखो, स्टोमक में होता क्या था, एक हमारे गले से लेकर के ये फूड पाइप होता था, इसोफेगस वगैरह, फूड पाइप के बाद आपका स्टोमक होता था। तो सामान्य स्थिति में क्या होता है, जब आप खाना खाते हो तो यहाँ पे एक हमारा सीरा होता है जो कि बंद होता है, उसके बाद खाना जैसे ही निकलते हो तो वो खुलता है, फिर पेट में चला जाता है, वो बंद हो जाता है। तो ये सामान्य स्थिति में ऐसा होता है। लेकिन GERD वाली समस्या में क्या होता है, ये जो फूड पाइप का जो अंतिम सिरा होता है ना, वो आपका मांसपेशियां इसे बंद नहीं कर पाती, तो जो स्टोमक का एसिड होता है ना, वो कच्ची डकार के फॉर्म में या फिर कह लो आपका सीने में जलन कॉज करते हुए एसिड रिफ्लक्स होती है, मुंह तक एसिडिटी फील होता है। तो क्या होता है, यहाँ पे स्टोमक का एसिड मुंह तक जब माउथ तक फ्लोज बैक होता है ना, जब हमारा पेट दब जाता है बहुत ज़्यादा, हम वैसा खाना खा लिए या पच नहीं पाया या अदर जो भी सिम्टम होते हैं आपके स्टोमक में प्रॉब्लम होती है, उस कंडीशन में ये चीजें देखने को मिलेंगी। तो यही चीज आपका क्या करती है, GERD को कॉज करती है, यानी कि आपका सीने में जलन या खट्टी डकार वाली समस्या को बनाती है, है ना। ये फिर हो गया। अगर हम बात करते हैं एसिड रिफ्लक्स होने की क्या बड़ी वजह है भैया, क्यों किसी मरीज को या किसी को या आपको अगर एसिड रिफ्लक्स हो रहा है तो उसके क्या कारण है। सबसे पहली बात है जरूरत से ज्यादा खाना खा लेना। जी हाँ, खाना देखो हमेशा ये बोला जाता है कि उतना खाना चाहिए जितना आप पेट को संभाल सके या जितना आपको क्या कह सके। बहुत ज्यादा ओवर अगर खा लो ना तो बहुत ज्यादा क्या होता है, एसिड रिफ्लक्स बनने की समस्या है। सबसे पहली वजह ये है। साथ ही साथ टाइम टू टाइम भोजन ना लेना, यानी असमय भोजन करना, यानी जो एक टाइमिंग फिक्स होती है खाने की उस टाइम पे ना लेके आगे पीछे खाना खाना, तो उससे पाचन सही नहीं होगा, पाचन सही नहीं होगा तो एसिडिटी बनेगी, एसिडिटी बनेगी तो GERD होगा, है ना। तो असमय भोजन खाना भी बहुत बड़ी वजह होती है GERD की। साथ ही साथ रात में लोग कहते हैं कि बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, बहुत हल्का खाना चाहिए रात में, नाश्ते में बहुत हैवी खा लो, लंच में मीडियम खा लो, लेकिन रात में और मीडियम खाना चाहिए क्योंकि सोना है, सोओगे पेट इधर उधर होगा, एसिडिटी इधर उधर होगी, तो वहां पे आपको GERD, कच्ची डकार, सीने में जलन बन सकती है। तो रात में भारी भोजन नहीं करना चाहिए, अगर भारी भोजन करोगे तो एसिड रिफ्लक्स आपको होगा। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंजप्शन कर रहे हो, बहुत ज़्यादा आप सिगरेट पी रहे हो, बहुत ज़्यादा आप स्मोकिंग कर रहे हो, बीड़ी पी रहे हो, तो वहां पे भी आपका क्या होता है, एसिड रिफ्लक्स होता है। साथ ही साथ बढ़ता जो मोटापा होता है ना, ओबेसिटी भी GERD का बहुत ही ज़्यादा बड़ा कारण हो जाता है। तो भैया जो ओबेसिटी वाले पेशेंट हैं, मोटापा वाले पेशेंट हैं, वो भी अपने वजन को भी यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। सही बात। फिर उसके बाद है खाना खाने के बाद लेट जाना। तुरंत भैया खाना खाने के बाद लेटना तो चाहिए ही नहीं, हमेशा क्या करना चाहिए भैया, कुछ एक्सरसाइज कर लीजिए, कुछ थोड़ा बहुत चल फिर लीजिए, जिससे क्या होता है खाना अच्छे से पक पच जाए, फिर उसके बाद आप लेटो। कोशिश करो लेटने के दो तीन घंटा पहले ही खा लो, एक दो घंटा पहले ही खा लो, ताकि अच्छे से पच जाए, फिर जाके लेटो। तो ये बड़ी वजह हो सकती है जिससे आपका एसिड रिफ्लक्स हो सकता है और आपको कच्ची डकार वगैरह आ सकती है। फिर अगर हम बात करते हैं ऐसा खान पान जो कि एसिड रिफ्लक्स का खतरा बढ़ाता है, कौन कौन सा भैया खान पान यहाँ पे हो सकता है। अगर हम बात करते हैं बहुत ज्यादा फैटी, है ना, बहुत ज्यादा फैट वाला खाना, जंक फूड खा रहे हो तो वहां पे एसिड रिफ्लक्स होने की समस्या है। बहुत ज्यादा मसाला वाला, तेल वाला फूड खा रहे हो तो उससे भी एसिड रिफ्लक्स हो सकता है। कॉफी बहुत ज्यादा पी रहे हो, सोडा बहुत ज्यादा, कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी रहे हो, प्याज लहसुन बहुत ज्यादा खाने से भी एसिड रिफ्लक्स होता है। बहुत ज्यादा चाय भी पियोगे तब भी एसिडिटी होती है। तो ये सारे कुछ मुख्य कारण है जिसके कारण से आपका एसिड रिफ्लक्स देखने को मिल जाएगा।
तो ये तो हो गया, समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं एसिड रिफ्लक्स का बचाव कैसे करें डियर, कैसे बचाव करें। तो कोशिश ये करिए भैया जितना भूख हो उतना ही खाएं, थोड़ा थोड़ा करके खाएं, उसके बीच में खाने के बीच में कुछ अंतर रखें। ऐसा नहीं इकट्ठा बैठे इकट्ठा खा लिए पूरा, वैसा आपको नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ खाना खाने से और सोने के पहले दो से तीन घंटे का अंतर जरूर रखें, क्योंकि सोने मान लीजिए बारह बजे सोने जा रहे हैं तो नौ बजे, दस बजे या साढ़े आठ बजे, नौ बजे, साढ़े नौ तक खा ही लें आपको, है ना। खाने के बाद तुरंत लेटने से बचें, है ना, खाना खाने के बाद तुरंत नहीं लेटना है। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े ना पहने, टाइट बेल्ट वगैरह ना लगाएं, जिससे पाचन पे भी असर पड़ता है, है ना। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे बचाव रखें। बहुत ज़्यादा जो अल्कोहल लेते हैं उनका भी यहाँ पे दूरी बनाएं, अल्कोहल कम लें। सोडा ड्रिंक हुआ, कोल्ड ड्रिंक हुआ, कॉफ़ी हुआ, चाय हुआ, इसको भी लेना कम करें। अगर आप मोटे हैं तो वज़न को भी घटाने की कोशिश करें, फैट लॉस करें, वेट लॉस करें, जिससे कि आपका ये GERD वाली जो समस्या है वो समस्या दूर हो जाए। सो, ये हमने बताया भैया एसिड रिफ्लक्स होती क्या है, एसिड रिफ्लक्स के कारण क्या है, कैसे पहचान करना है, क्या लक्षण है और क्या बचाव है, मतलब इसकी हमने आपको संपूर्ण जानकारी दी है। वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो तो इसे अपने दोस्तों तक, फैमिली तक, फ्रेंड तक जरूर Share करें। इसी तरीके से अमेजिंग नोटिफिकेशन, अमेजिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट भी यहाँ पे मैं डाल दूंगा। ऐसे ही अमेजिंग information के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी ऐसे ही information के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much, all the very best.